Hello student, O2ndigitaleducation में आप सभी का स्वागत है। मैं आकाश आज आप सभी के लिए लेकर आया हूँ कक्षा नाइन्थ, class ninth के मैथ का फर्स्ट चैप्टर नंबर सिस्टम की एक्सरसाइज 1.5। एक्सरसाइज 1.4 और 1.1, 1, 1.2, 1.3 हम पहले ही कर चुके हैं। अगर किसी बच्चे ने हमारी वो एक्सरसाइज नहीं देखी है तो वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सभी जाकर उन एक्सरसाइज को देख लीजिए। चलिए बढ़ते हैं एक्सरसाइज 1.5 की तरफ। आप सभी को पता होगा एक्सरसाइज 1.5 में आपका पावर और एक्सपोनेंट का बहुत ज़्यादा रोल है, तो इसलिए हम पहले बेसिक में पावर और एक्सपोनेंट के बारे में पढ़ेंगे। पावर और एक्सपोनेंट आपके होते क्या क्या हैं, इनके बेसिक जो रूल्स होते हैं। किसी नंबर की पावर ये है, ए की पावर एक्स, तो नीचे वाला नंबर क्या होता है, आप बोलोगे सर बेस होता है, और ऊपर वाला नंबर क्या होता है, एक्सपोनेंट। क्या होता है, एक्सपोनेंट। एक्सपोनेंट बोल दो या फिर क्या बोल दो, पावर बोल दो, बात एक ही है दोनों, ठीक है। तो इसके कुछ रूल होते हैं जो कि आपको याद रखने हैं। यदि किन्हीं नंबर्स की मल्टीप्लाई हो रही है, अगर उनका बेस सेम है और पावर दोनों के क्या है, अलग अलग है, ए की पावर एम मल्टीप्लाई ए की पावर एन, बेस दोनों का सेम है ए और ए, और मल्टीप्लाई हो रही है तो पावर आपकी क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। ये सभी को याद रखना। लेकिन अगर आप मल्टीप्लाई ना करके कंडीशन यही रहे कि बेस दोनों का क्या रहे, सेम रहे और पावर दोनों की अलग अलग रहे, और मल्टीप्लाई ना करके आप क्या कर दीजिए, आप कर दो डिवाइड, तो फिर क्या होगा आपका, आपकी फिर जो पावर्स है उन दोनों का क्या हो जाएगा, डिफरेंस हो जाएगा, आपस में माइनस हो जाएंगे वो। याद रखना हमेशा ऊपर वाली पावर में से नीचे वाली पावर ही आपको माइनस करनी है। आगे बढ़ते हैं। अभी तक तो आपकी क्या पावर सेम थी, पावर नहीं बेस आपका सेम था। इस बार अगर आपका पावर सेम हो जाती है तब इस कंडीशन में आप क्या करते हो, यदि ए की पावर एम मल्टीप्लाई बी की पावर एम, इस बार आपका क्या कर दिया, आपका पावर को सेम कर दिया और आपकी क्या हो रही है, मल्टीप्लाई। तो आप क्या करेंगे, पहले इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दो और बाद में होल पावर आप लगा दिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फोर्थ। यदि आपका डिवाइड हो रहा है, बेस आपका अलग अलग है, पावर दोनों की सेम है, तो आप क्या कर देंगे, पहले डिवाइड कर देंगे और फिर बाद में पावर लगा देंगे, होल पावर, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो देखो ये बात याद रखना, किसी भी नंबर की अगर पावर क्या है, जीरो है, शून्य है, उसकी वैल्यू हमेशा कितनी होती है, वन होती है। कोई भी नंबर हो आपका, A B C D X Y Z, दस पंद्रह बीस पच्चीस, कुछ भी नंबर हो, अगर उसकी पावर अगर आप जीरो करोगे तो उसकी वैल्यू कितनी आएगी, हमेशा वन आएगी। और आपने देखा होगा पावर्स आपकी क्या माइनस में भी होती हैं। आपकी पावर्स क्या होती है, माइनस में होती है। जैसे कि फोर अपॉन थ्री की पावर माइनस का तो पावर को माइनस माइनस पावर आपको नहीं पता कि माइनस पावर को कैसे सॉल्व करते हैं तो उसके लिए पावर को आपको क्या बनाना होगा? प्लस बनाना होगा। प्लस बनाने के लिए क्या कर देंगे? इसका रेसिप्रोकल कर देंगे, ये क्या हो जाएगा? थ्री अपॉन फोर और पावर अब आपकी क्या हो जाएगी? प्लस की हो जाएगी। ठीक है? फिर आगे, यदि किसी नंबर्स के ऊपर पावर के भी ऊपर पावर होती है, अगर आपका कोई नंबर है जैसे ए की पावर एम और उसके ऊपर भी पावर ब्रैकेट लगा के पावर अगर पावर के ऊपर भी पावर होती है तो पावर का क्या हो जाता है? आप बोलोगे सर मल्टीप्लाई हो जाती है, ए की पावर एम मल्टीप्लाई। ये तो है अगर आपका ब्रैकेट लगा के पावर के ऊपर पावर है, लेकिन अगर ब्रैकेट नहीं लगा हुआ हो तब आपकी पावर के ऊपर पावर हो, तब वो आपको कैसे सॉल्व करना है। सपोज that कि आपका क्या है, ए की पावर एम और उसके ऊपर पावर एन, तो इस कंडीशन में आपको ऊपर से सॉल्व करके लेकर आना है। एग्जाम्पल के लिए ले लेता हूँ, जैसे कि थ्री की पावर फोर और उसकी पावर टू, तो इस कंडीशन में आपको ऊपर से सॉल्व करना है। ऊपर क्या लिखा हुआ है टू, तो टू का टू ही रहना है। अब और नीचे आओगे तो क्या लिखा है फोर की पावर टू, और आपको पता है फोर की पावर टू क्या होता है, आप बोलोगे सर सिक्सटीन, और नीचे बेस क्या बचा आपका थ्री, तो ये आ जाएगा थ्री की पावर सिक्सटीन। ये आपका गलत हो जाएगा, कभी आप कर दो सर फोर टू जा एट और थ्री की पावर एट, तो ये आपका गलत हो जाएगा, ऐसा नहीं बनेगा। मैंने आपको बताया अगर ब्रैकेट लगा होता तो पावर्स के आप क्या कर देते मल्टीप्लाई, लेकिन ब्रैकेट लगा हुआ है ही नहीं आपका, तो ये आपको ऊपर से सॉल्व करके लेकर आना है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा कॉन्सेप्ट। तो चलिए अब अपने क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। कोई कॉन्सेप्ट रहा तो नहीं है? हाँ, कभी कभी बच्चे इसमें गल, गलती कर देते हैं। सपोज that कि आपका लिखा हुआ है वन अपॉन थ्री की पावर माइनस का सिक्स, तो इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? आप बोलोगे सर थ्री की पावर सिक्स, ठीक है। और अगर आपका अगर आपका लिखा हुआ है फोर अपॉन थ्री की पावर माइनस, कुछ बच्चे क्या करते हैं इस फोर को नीचे ले आएंगे और थ्री की पावर सिक्स को ऊपर कर देंगे प्लस में, जबकि आपका ऐसा होता ही नहीं है, ठीक है। ये फोर आपका ऊपर ही रहेगा और थ्री की पावर सिक्स तब आपका ऊपर आएगा। आप बोलो सर ऐसा क्यों किया, आपने तो बताया रेसिप्रोकल होगा। रेसिप्रोकल फोर का तब होता तब फोर के ऊपर भी पावर माइनस की सिक्स होती, लेकिन यहाँ पर तो ऐसा है ही नहीं, यहाँ पर तो आपका ऐसा है ही नहीं, यहाँ पर तो आपका क्या है ओनली फोर है, ओनली क्या है आपका फोर, तो इसलिए आपका फोर आपका वही रहेगा और थ्री की पावर सिक्स का रेसिप्रोकल हो जाएगा, ठीक है। मतलब थ्री पावर नीचे थी ऊपर पहुंच जाएगी, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ।
अब देखते हैं exercise one point five. Find first वाला क्वेश्चन क्या है? सिक्स, सिक्सटी फोर की पावर वन अपॉन टू। आप सभी को पहले तो प्राइम फैक्टराइजेशन करने आने चाहिए। सिक्सटी फोर के प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होंगे? सिक्सटी फोर है। सिक्सटी फोर को ब्रेक करना आपको आता है। टू से कितनी बार होगा? थर्टी टू। टू से कितनी बार होगा? सिक्सटीन। टू से कितनी बार होगा? एट। टू से कितनी बार होगा? फोर। टू से कितनी बार होगा? टू। टू से कितनी बार होगा? वन। क्या बन रहा है? One two three four five six. मतलब टू की पावर क्या बन रहा है? सिक्सटी फोर को क्या लिखेंगे? टू की पावर सिक्स। क्या लिखेंगे? टू की पावर सिक्स। और उसके ऊपर क्या है? पावर वन अपॉन टू। ये आपको ब्रैकेट करके लिखनी है, ये नहीं कि इसके ऊपर डायरेक्ट छाप दो, छाप दो। जैसे कि आपने बताया सर ब्रैकेट होगी तब मल्टीप्लाई होगी, ये आपको ब्रैकेट लगा के ही लिखनी है। आपको पता है कि अगर पावर्स के ऊपर पावर होती है तो पावर्स की क्या हो जाती है? आप बोलो सर मल्टीप्लाई, तो six multiply one upon two, और टू से कट जाए कितनी बार? थ्री बार, तो क्या आ जाएगा? टू की पावर थ्री वन जा थ्री, और टू की पावर थ्री कितना होता है? आप बोलोगे सर एट। आ गए समझ में सभी बच्चों को अच्छे से? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, सेकंड नंबर थर्टी टू की पावर वन अपॉन फाइव। ऐसे आपको थर्टी टू के फैक्टर करने हैं, थर्टी टू के फैक्टर आप कर लोगे, यहीं से देख लीजिए, इसको छोड़ दीजिए, थर्टी टू ये रहा आपका फैक्टर, क्या करेंगे? वन टू थ्री फोर फाइव, क्या बन जाएगा? टू की पावर फाइव, क्या बन जाएगा? टू की पावर, और ब्रैकेट लगा के पावर कितनी है? वन अपॉन फाइव। और पावर्स की पावर में क्या हो जाते हैं? मल्टीप्लाई, अगर ब्रैकेट लगा के लिखा हुआ है तो क्या हो जाएगा? टू की power five multiply one upon five, five से फाइव कट जाएगा, क्या हो जाएगा? ओनली टू की पावर वन बचेगा। और टू की पावर वन का मतलब क्या होता है? आप बोलोगे सर टू ही होता है। ठीक है, अब ये वाला क्वेश्चन आपको खुद करना है। One upon twenty five, one twenty five की पावर वन अपॉन थ्री, एक सौ पच्चीस की पावर वन अपॉन थ्री, ये आपको खुद करना है। आंसर बता रहा हूँ इसका कितना आएगा? फाइव। ठीक है, सॉल्व कर लेना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट वाला हो गया, सेकंड वाला फाइंड, सेकंड वाला क्वेश्चन क्या है? फाइंड, फर्स्ट वाला क्वेश्चन क्या है? नाइन की पावर थ्री अपॉन टू। अब नाइन के आपको क्या करना है? प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। आपको अच्छे से आता होगा नाइन का प्राइम फैक्टराइजेशन करना। क्या करोगे? थ्री से थ्री बार होगा और थ्री से वन बार होगा, तो नाइन की प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा? थ्री की पावर टू। बस तो लगा दीजिए इसमें, नाइन की जगह क्या लिखेंगे हम? आप थ्री की पावर टू, और ये पावर के ऊपर पावर है, ब्रैकेट लगा के लिखेंगे थ्री अपॉन टू। ठीक है।
तो थ्री पावर के ऊपर पावर होते हैं उनकी क्या हो जाते हैं? Multiply two multiply three upon two two से टू कट जाएगा, क्या हो जाएगा? थ्री की पावर थ्री थ्री की पावर थ्री कितनी होती है? थ्री थ्री जा नाइन नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। अब बोलो सर ट्वेंटी सेवन, यही आपका आंसर हो जाए। सेकंड वाला क्वेश्चन क्या है? सेकंड वाला क्वेश्चन है आपका थर्टी टू की power two upon five. Thirty two की पावर टू, थर्टी टू की पावर वन अपॉन फाइव वाला मैंने आपको अभी कराया था, कितना आया था? टू आया था। ये कितना आ जाएगा ऐसे ही? थर्टी टू का मतलब क्या होता है? टू की पावर फाइव और उसके ऊपर पावर लगी हुई है टू अपॉन फाइव, तो टू की power five multiply two upon five से फाइव कट जाएगा, क्या हो जाएगा? टू की पावर टू, टू की पावर टू का मतलब क्या होता है? अब बोलोगे सर फोर। उम्मीद करता हूँ अच्छे समझ में आया होगा। अब ऐसे ही आपका क्या है थर्ड वाला, थर्ड वाला आपको खुद करना है। सिक्सटीन की power three upon four, sixteen का मतलब क्या हो जाएगा आपका? टू की पावर फोर और पावर के ऊपर पावर्स होगी तो उनकी क्या हो जाएगी? मल्टीप्लाई। फोर से फोर कट जाएगा, टू की पावर थ्री और टू की पावर थ्री का मतलब क्या होता है? आप बोलोगे सर एट। पावर्स का मतलब क्या होता है? सपोज डेट कि फोर की पावर फोर है तो इसका मतलब है कि नहीं, फोर की पावर सपोज डेट आपका कितना है? थ्री है, तो इसका मतलब फोर की मल्टीप्लाई आपको थ्री टाइम्स करनी है आपस में, यानी कि फोर थ्री या ट्वेल्व कर दिया आपने, ये कॉन्सेप्ट होता है। ऐसे टू की मल्टीप्लाई आप कितनी बार करोगे? थ्री बार, two multiply two multiply two two जा फोर, फोर टू जा ऐसे। अभी फोर्थ वाला क्वेश्चन देख लीजिए, कलर चेंज कर लेता हूँ इसके लिए। वन ट्वेंटी फाइव की पावर माइनस का वन अपॉन थ्री। मैंने क्या बोला, अगर पावर को आपको क्या करना है, पावर को माइनस वाला आप सॉल्व नहीं कर सकते, प्लस बना के ही आपको सॉल्व करना होगा। पावर को प्लस कैसे बनाएंगे, नंबर्स का क्या कर देंगे, रेसिप्रोकल। 125 का रेसिप्रोकल कितना हो जाएगा, one upon one twenty five. Power कितनी है इसकी, वन अपॉन थ्री, तो क्या हो जाएगा वन अपॉन वन ट्वेंटी फाइव का मतलब क्या होता है, फाइव की पावर थ्री। आते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन करने, नहीं आते तो करके देख लीजिए। वन ट्वेंटी फाइव, फाइव से कट करेंगे कितनी बार होगा ये, ट्वेंटी फाइव बार, फाइव से करेंगे फाइव बार, और फाइव से करेंगे तो वन, ठीक है। तो कितनी बार आएगा, फाइव की पावर थ्री। और इसके ऊपर पावर कितनी है, वन अपॉन थ्री, और पावर्स के ऊपर पावर होते हैं तो उनकी क्या हो जाती है, आप बोलोगे सर मल्टीप्लाई, और ये थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, फाइव की पावर कितना बचेगा वन, तो वन अपॉन फाइव, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा।
उम्मीद करता हूँ सेकंड वाला क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री, सिंप्लीफाई। ये वाला क्वेश्चन अब आपको क्या करने हैं, सिंप्लीफाई करने, सॉल्व करने हैं। इनका आंसर क्या आएगा। फर्स्ट वाला क्वेश्चन क्या है आपका, टू की power two upon three into two की पावर वन अपॉन फाइव। देखो जैसे मैंने भी कॉन्सेप्ट बताया था, बेस दोनों का क्या है, सेम है, यहाँ भी टू है और यहाँ भी आपका टू है, पावर दोनों क्या है, अलग अलग है। तो मैंने आपको क्या बताया, और इनटू का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई। बहुत से बच्चे तो ऐसे होंगे जिनको अभी तक इनटू का मतलब ही नहीं पता होगा कि इनटू का मतलब क्या होता है। इनटू का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई। बहुत से बच्चे तो इसको पॉइंट समझ रहे होंगे, डेसिमल वाला जो पॉइंट होता है ये वाला, जबकि ये मल्टीप्लाई है। आप टू की power two upon three into two की पावर वन अपॉन फाइव, बेस दोनों का सेम है, पावर मल्टीप्लाई में पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। तो क्या करेंगे, तो टू की पावर दोनों को ऐड कर देंगे, टू अपॉन थ्री प्लस का वन अपॉन फाइव। तो टू की पावर थ्री और फाइव के एलसीएम ले लेंगे, कितना आ जाएगा, फिफ्टीन। थ्री से डिवाइड करेंगे फिफ्टीन में फाइव बार जाएगा, फाइव टू जा टेन प्लस फाइव से डिवाइड करेंगे फिफ्टीन में कितनी बार जाएगा, आप बोलोगे सर तीन बार, और तीन से वन में मल्टीप्लाई करेंगे एक में, तीन एकम, तो क्या आ जाएगा, टू की पावर टेन और थ्री थर्टीन अपॉन फिफ्टीन, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ऐसे ही आपका सेकंड वाला क्या है, वन अपॉन थ्री की पावर थ्री की पावर सेवन। सेकंड वाले में क्या करना है आपको, सेकंड वाला यहाँ कर देता हूँ, वन अपॉन थ्री की पावर थ्री की पावर सेवन। अब देखो पावर्स के ऊपर पावर होती है, उनकी मल्टीप्लाई हो जाती है। अब वन पे भी कुछ ना कुछ पावर होगी, जिस पे कुछ पावर नहीं होती उस पे पावर कौन सी होती है आपकी, वन होती है। अब सेवन की पावर दोनों के लिए है, तो पावर्स के ऊपर पावर होती है उनके लिए क्या हो जाएगी, मल्टीप्लाई। तो क्या हो जाएगा, वन की पावर सेवन अपॉन थ्री की पावर थ्री सेवन जा ट्वेंटी, ठीक है। और वन की पावर आप कितनी भी कर लो, माइनस में कर लो या प्लस में कर लो, वो आपका ऑलवेज वन ही आना है। ये हो जाएगा वन अपॉन, ये कितना हो जाएगा, थ्री की पावर ट्वेंटी, ठीक है। या तो यही छोड़ दो, ये भी आंसर आपका ठीक रहेगा। अगर पावर्स को आप माइनस में करना चाहते हो, ये आपको ऊपर पहुंच जाएगा थ्री की पावर माइनस का ट्वेंटी वन, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा अगर पावर माइनस में लिखना चाहते हो तो। आप बढ़ते हैं सेकंड को, थर्ड क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन क्या है, इलेवन की power one upon two upon eleven की पावर वन अपॉन फोर। यहाँ देखो दोनों का बेस क्या है, सेम है, यहाँ भी इलेवन और यहाँ भी आपका इलेवन है, और पावर दोनों की क्या है, अलग अलग है। और क्या हो रहा है आपका, डिवाइड हो रहा है। मैंने बहुत अच्छे से बताया था, अगर दोनों का बेस सेम हो रहा हो और आपका क्या हो, डिवाइड हो रहा हो, बेस दोनों का सेम हो डिवाइड हो रहा हो, तो पावर्स क्या हो जाती है आपस में, माइनस हो जाती है। और माइनस हमेशा ऊपर वाली में से नीचे वाली ही करनी है। तो ये क्या हो जाएगा, इलेवन की पावर ऊपर वाली पावर क्या, वन अपॉन टू में से माइनस करनी है वन अपॉन फोर।
एलसीएम कितना आ जाएगा आप बोलोगे सर फोर, और टू से डिवाइड करेंगे फोर में कितनी बार जाएगा? आप बोलोगे सर टू बार, और टू वन जा टू माइनस फोर से डिवाइड करेंगे फोर में कितनी बार जाएगा? वन बार, वन वन जा वन, कितना आ जाएगा? इलेवन की पावर दो में से एक गए तो वन अपॉन, ये आपका आंसर। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर दोनों का बेस सेम था और आपका क्या हो रहा था? डिवाइड। अगर दोनों का बेस सेम हो, डिवाइड हो रहा हो तो पावर आपकी क्या हो जाती है? माइनस हो जाती है। ऊपर वाली में से नीचे वाली ही माइनस करनी है, ये नहीं कि बड़ी में से आपने छोटी माइनस कर दी। ठीक है, अगर ऊपर छोटी है तो छोटी में से बड़ी वाली ही माइनस करनी है आपको। चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन क्या है? सेवन की power one upon two into eight की पावर वन अपॉन टू। क्या क्या है? आप बोलो सर बेस तो दोनों का अलग अलग है, लेकिन आपको क्या पावर दोनों की क्या दिख रही है? सेम दिख रही है। अगर पावर दोनों की सेम है, मैंने आपको बताया था क्या हो रहा है इन दोनों का मल्टीप्लाई, क्या हो रहा है? मल्टीप्लाई। तो आप पहले क्या कर दोगे? पहले दोनों की मल्टीप्लाई कर देंगे, उसके बाद में होल पावर लगा देंगे। वन अपॉन सेवन एट जो कितना होता है? आप बोलोगे सर फिफ्टी सिक्स, छप्पन, छप्पन की पावर कितनी आ जाएगी? वन अपॉन। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये क्लास बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।